नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का वीडियो होने वाला है पति पत्नी के रिश्तों पर, अर्थात पत्नी ऐसा क्या काम करें, ऐसे कौन से कर्तव्य निभाएं जिससे कि वो अपने पति के दिल में जगह बना लें। कहने का अर्थ है कि उनके पति उन्हें अपने सराखों पे बिठाकर रखें और बहुत ही अधिक उन्हें प्रेम और सम्मान दें। जैसे कहा जाता है कि आपका स्थान उनके दिल में हो, तो ये हर पत्नी चाहती है। कौन ऐसा नहीं चाहता होगा कि हमारे पति के दिल में हमारा स्थान हो और हमें वो प्रेम करें, सम्मान दें। तो ऐसे मैं पांच कार्य बताऊंगी, पांच ऐसे कर्तव्य बताऊंगी, बहुत ही छोटे-छोटे हैं और बहुत ही साधारण हैं, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा गहराई छुपी है। दोस्तों, यदि सभी बहनें इस तरह से कर लेती हैं, ये पांच कार्य, ये पांच कर्तव्य निभाती हैं, तो निश्चित रूप से उनके पति के दिल में उनका स्थान बन जाएगा और पूरी तरह से वो प्यार और सम्मान पाएंगी। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे कार्य हैं। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय ज़रूर लिखिएगा। सबसे पहली बात तो आप जो परिवार हैं आपके, कहने का मतलब ससुराल के जो परिवार हैं, आपके पति के जो परिवार हैं वो आपके भी परिवार हैं। कभी भी देखिए घर में है, चार परिवार हैं, चार लोग हैं, तो थोड़ी अनबन कभी हो जाती है, नोक-झोंक हो जाती है, सबके घर में चलता है थोड़ा बहुत, ऐसी बात नहीं है। तो होता क्या है कि अक्सर पत्नियां किससे कहें, वो सारी बातें अपने पति से शिकायत करती हैं। जब भी समय मिला, पति कहीं बाहर से आए या खाली बैठे हैं एक साथ, जैसे ही पत्नी आके पति के पास बैठी तो वो शिकायत करना शुरू कर देती हैं कि देखिए ऐसा हुआ, वैसा हुआ, सासू माँ ने ऐसा कहा, जेठानी ने ऐसा कहा। ये काम आप बिल्कुल ही छोड़ दें। अब आप सोचेंगे कि किससे कहें। देखिए घर में छोटी मोटी नोक-झोंक होती रहती है, उसे आपस में सुलझा लें, या बहुत सी बातों को इतना ज़्यादा दिल पे ना लगाएं कि उसको आप दिल पे लगा के बैठी हैं, फिर मन में बहुत ज़्यादा आपके दुख है तो जाके अपने पति से आप शिकायत करें। इससे होता क्या है, देखिए हो सकता है कि आपके पति सहज स्वभाव के हों, कुछ ना बोलें, आपको भी कुछ ना बोलें या और परिवार को कुछ ना बोलें, लेकिन मन ही मन में उनको इस बात का बहुत ही दुख होता होगा कि आप सारी बातों की शिकायत लेके उनके पास बैठ जाती हैं। क्योंकि पति यही चाहते हैं कि जब भी मैं पत्नी के पास बैठूं तो हंसूं, बोलूं, बात करूं आपस में। उसके बाद कहीं बाहर से आते हैं तब भी पति यही चाहते हैं कि हंस के हमारी पत्नी हमारा स्वागत करे, उसके बाद उनको जो भी चाय नाश्ता पानी है वो दे। अब ये बताइए, वहाँ से आने के बाद यदि आप शिकायत लेके बैठ जाएंगी तो उनके मन पे क्या बीतेगी।
यदि वो कुछ नहीं बोलते हैं तो इसका मतलब आप ये बिल्कुल मत समझिएगा कि ये बातें उनको अच्छी लग रही हैं या वो आपसे खुश हो रहे हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं। हो सकता है यदि वो उग्र स्वभाव के होंगे, क्रोधी स्वभाव के होंगे, तो उस बात पे फिर बात बढ़ती चली जाएगी। नोकझोंक आपकी जो परिवार से जो हुआ है थोड़ा बहुत वो तो अलग, फिर आपके पति से भी आपकी नोकझोंक हो जाएगी। तो दोनों ही रूप में ये बात कहीं से सही नहीं है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखें। थोड़ी बहुत समस्या घर में सुलझा ले, जरूरी नहीं है कि हर बात पति से जाकर कही ही जाए, उनको घर की हर बातें बताई जाए शिकायत के रूप में। ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट पे आप लोग ध्यान दीजिए कि उनके जो परिवार हैं, उनके जो रिश्तेदार हैं, कहने का मतलब है कि वो आपके भी, जब आपकी शादी हो गई तो आपके भी परिवार हैं, आपके भी रिश्तेदार हैं वो, तो पूरी तरह से आप उनको सम्मान और प्रेम दीजिए। कभी भी बोझ मत समझिए कि अरे इनके इतने रिश्तेदार हैं, ये आ गए, वो आ गए, मेहमान आ गए, इनके पिता हैं, इनके माता हैं, इनकी बहन है, कभी भी नहीं। आप जितना सम्मान अपने मायके वालों को जितना प्रेम देती हैं, उसी तरह से प्रेम आप अपने पति के भी पूरे परिवार को, अर्थात अपने ससुराल वालों को दीजिए। देखिए इससे होगा क्या कि अपने पति को आप थोड़ा कम भी सम्मान देंगी और उनके परिवार को, उनके रिश्तेदारों को, उनके बहन को, उनके भाई को आप पूरी तरह से भरपूर प्रेम और सम्मान देंगी तो वो बहुत ही खुश होंगे इस बात से। और कहीं ना कहीं उनको ये लगेगा कि हाँ, मेरी पत्नी दुनिया की सबसे अच्छी पत्नी है, मेरी पत्नी के अंदर वो सारे गुण हैं जो एक पत्नी के अंदर होने चाहिए। ज़रूरी नहीं कि आपके पति हर बात को आपसे बोलें, कहें या बताएं कि ऐसा करो, तुम वैसा करो, ये नहीं ज़रूरी है। बहुत लोग ऐसे स्वभाव के होते हैं जो हर बात बोलते नहीं हैं, बहुत लोग क्रोधी स्वभाव के होते हैं, बहुत लोग ज़्यादा बोलने वाले होते हैं। तो उस हिसाब से आप जब अपने कर्तव्य का पालन करती रहेंगी तो कहीं ना कहीं उनके दिल में आपके लिए बहुत ही ऊंचा स्थान बन जाएगा। और ये हर पत्नी चाहती है कि हमारे पति हमें हमें प्यार ही नहीं करें, मेरा सम्मान भी करें। मतलब इतना ऊंचा स्थान आप अपना बना लीजिए कि प्रेम ही नहीं, आप पूरी से पूरा पूरा सम्मान उनसे पाएं। तीसरी क्या बात है, बहुत ही छोटी-छोटी बातें हैं, यदि बहनें ध्यान रखें, जो जिन बहनों की शादी होने वाली है या जिनकी नई नई हुई है या जिनकी हो चुकी है, घर में कुछ दिक्कतें चल रही हैं, वो भी इन पॉइंट पे ध्यान देंगी तो निश्चित रूप से बदलाव आएगा ही आएगा। आइए तीसरे पॉइंट पे चलते हैं। देखिए, आपके पति की जो भी कमाई है, जो भी बजट है, उनके पास जो भी उनकी हैसियत है, उस हिसाब से आप अपने को ढालने का प्रयास कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। जैसे अनावश्यक मांग करना कि नहीं मुझे ये चाहिए ही चाहिए, मुझे यहाँ जाना ही जाना है, मुझे ये चीज़ इस समय पे चाहिए ही चाहिए, कभी नहीं। आप अपने इतनी समझदार बनिए कि आप अपने पति के बजट को देखिए, उनकी कमाई को देखिए, उनकी परेशानियों को समझिए कि उनके पास पैसे हैं या नहीं हैं, क्या चीज़ किस समय हमें डिमांड करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए, या उनका उनकी स्थिति कैसी है, ये एक पत्नी नहीं समझेगी तो कौन समझेगा। ये पत्नी को ज़रूर समझना चाहिए और जिस भी घर में वो आई हैं शादी करके, उनके पति की जो भी स्थिति है वो उनका भाग्य सौभाग्य है। तो इस तरह से उसको अपना अपना सौभाग्य मानकर आप अपने पति के कमाई में, अपने पति के बजट में आप अपने आप को ढालने का प्रयास कीजिए। अपनी डिमांड वहीं तक रखिए जहां तक आपके पति आराम से कंफर्ट लेवल में वो सारी मांग आपकी पूरी कर सकें। तो इससे होगा क्या कि आपके पति को अंदर से बहुत ही खुशी महसूस होगी कि मेरी पत्नी मेरी हर दिक्कत, हर परेशानी को, हर स्थिति को समझती है और कभी ऐसा डिमांड नहीं करती जिससे मुझे किसी भी परेशानी का सामना करना पड़े। ये देखिए बहुत ही छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन बहुत ही गहरी बातें हैं। चौथी बात ये है दोस्तों कि इस बात का ध्यान बहनें ज़रूर रखें कि कभी भी मान लीजिए जीवन में आपके पति के साथ आपकी अनबन हुई या उन्होंने गुस्से में आपको कुछ कभी बोला हो या कुछ कह दिया हो, कभी भी बात जब वो बीत जाए, मामला सब खत्म हो जाए, फिर कहीं कोई बात आती है तो उस पिछली बात को आप अपने पति को ताने के रूप में या किसी भी रूप में उस बात को ना दोहराएं कि आपने तो मुझे ऐसा कहा था, आपने तो मेरे साथ ऐसा किया था। यदि सारी चीज़ें धीरे-धीरे किसी के भी समझदारी से सारी चीज़ें संभल चुकी हैं तो पति पत्नी के रिश्ते में ज़रूरी है या किसी भी चीज़ में, किसी भी रिश्ते में ज़रूरी है, पूरे जीवन में ये बात ज़रूरी होती है कि पिछली कड़वी बातों को न दोहराया जाए। मान लीजिए आपके पति कभी ऐसा स्वभाव रहा हो कि आपको कभी कुछ कह दिए हो या उनका स्वभाव उस समय उतने वो समझदार न रहे हों, आपकी नई नई जब शादी हुई रही हो तो उस समय आपके दोनों लोग के बीच में कुछ नोक झोंक हुई हो या कोई बात हुआ हो या कोई मन मुटाव हुआ हो, उन्होंने कुछ कह दिया हो, आपने कुछ, तो उस बात को लेकर बाद में कि आपने तो मुझे ऐसा कहा था, आपने तो मेरे साथ ऐसा किया था, कभी नहीं करनी चाहिए। पिछली बात जो कड़वी हो उसे कभी याद नहीं करना चाहिए या उसे कभी कुरेदना नहीं चाहिए, या फिर जिस व्यक्ति से वो बात संबंधित हो उसका ताना कभी नहीं सुनाना चाहिए कि आपने ऐसा किया था। इस बात से भले ही वो अगला व्यक्ति ना आपसे कुछ कह पाए, लेकिन उसे कहीं ना कहीं मन में बहुत ही इस बात का दुख होता है और बहुत ही ये बातें बुरी लगती हैं। तो आप अपने पति को कभी किसी भी बात का ताना ना सुनाएं, या कोई कमी ही हो किसी तरह का, या उनके परिवार में ही कोई ऐसा पॉइंट हो, कोई ऐसा ऐसी बात हो, कोई ऐसी कमजोरी हो, तो उसका ताना आप सुनाएं कि आपके परिवार में तो ऐसा है, आपके परिवार के लोग तो ऐसे हैं, कभी नहीं। तो इस भी बात का आप ध्यान रखें कि बीती हुई बात को या ताने के रूप में आप किसी बात को अपने पति से ना कहें, उन्हें ना सुनाएं। पांचवी बात बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही इससे ज़्यादा फर्क पड़ता है, बहुत ही असर पड़ता है आपके पति के दिल पर और उनके ऊपर आपका जो, आपकी जो छवि है वो बहुत अच्छी बन जाती है। कैसे? उनके मनपसंद का भोजन, उनके मन, देखिए कहा जाता है कि दिल का रास्ता पेट से होकर जाता है। तो आपको मान लीजिए कि वो चीज़ नहीं पसंद है, वो डिश आपको नहीं पसंद है, लेकिन समय-समय पर आप अपने पति के मनपसंद जो उन्हें बहुत ही अधिक पसंद हो, वैसे तो मनपसंद भोजन बनता ही है घर में कि परिवार को मेरे पसंद है, मेरे पति, मेरे बच्चों को, लेकिन जो बहुत ही अत्यधिक मनपसंद हो समय समय पर हमेशा बनाती रहिए, भले ही वो आपको ना पसंद हो, सिर्फ उनके लिए बनाइए, लेकिन बनाइए। और दूसरी चीज़, उनके मनपसंद के सामान जैसे गिफ्ट। देखिए आमतौर पर होता क्या है कि पत्नी ही ये अपेक्षा रखती है कि मुझे पति गिफ्ट ला कर दे, मुझे समय समय पर किसी भी तीज त्योहार पे हमें कुछ ना कुछ दें, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। आपका भी ये फ़र्ज बनता है कि किसी समय पर आपके पास पैसे हैं या बजट है तो आप उनकी पसंद का भी सामान आपका, चाहे वो छोटा सा ही सामान क्यों ना हो, चाहे वो छोटी सी एक परफ्यूम ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई भी छोटी सी उनके जो इस्तेमाल की वस्तुएं हैं जो उन्हें पसंद है, उन्हें अपने पास रखना उन्हें अच्छा लगता है, तो आप समय समय पर उन्हें खरीद कर लेकर आप उन्हें दे सकती हैं। इससे क्या होगा, बहुत छोटी सी बात है लेकिन ये दिल पे बहुत ही अच्छा असर डालती है, बहुत ही गहरा असर डालती है। तो इससे उन्हें लगेगा कि मेरी पत्नी को मेरी पसंद और नापसंद का बहुत ज़्यादा ख्याल है। तो आप भोजन और साथ-साथ इस तरह की कोई वस्तुएं जैसे सामान, कोई गिफ्ट अपने पति को समय-समय पर दे सकती हैं। और ये छोटी-छोटी खुशियाँ जीवन में बहुत ही ज़्यादा मायने रखती हैं, बहुत ही ज़्यादा असर डालती हैं एक दूसरे के दिल पर। तो दोस्तों, वैसे तो पति पत्नी के रिश्ते में बहुत सारे पॉइंट हैं, लेकिन आज मैं सिर्फ इस पॉइंट पे बात कर रही थी कि ये साधारण सी बातों को यदि इन पांच, सिर्फ ये पांच बातों को यदि हम पूरे जीवन में अपना के चलते हैं, हम पत्नियां जो भी हमारी बहनें हैं, नई नई शादी हुई है तब भी, हो चुकी है, ज़्यादा समय हो गया है तब भी, तो ये समझ लीजिए कि आप अपने पति से सिर्फ प्यार ही नहीं, बहुत ही अधिक सम्मान भी पाएंगी, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो आपको बातें अच्छी लगी हों तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ ऐसे ही एक उपयोगी वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय।